अगर आप भी दिव्यांग व्यक्ति हैं या फिर आपके परिवार में दिव्यांग व्यक्ति हैं और pension बनाना चाहते हैं तो वह घर बैठे कैसे ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं। साथ ही आपको वह दस्तावेज कहाँ पर जमा करने हैं उसके बारे में भी आपको जानकारी दी जाएगी। अपने फॉर्म के साथ कौन-कौन से महत्वपूर्ण दस्तावेज आपको लगाने हैं जिससे कि आपकी pension जल्द से जल्द बन जाए, उसके बारे में भी आपको जानकारी दी जाएगी। सबसे पहले आपको बता दें कि आपको अगर pension बनवानी है तो आपको क्या करना है, एकीकृत सामाजिक pension पोर्टल पर आपको आ जाना है, जो कि उत्तर प्रदेश की ऑफिशियल वेबसाइट है। जी हाँ, ध्यान रहे कि यह जो जानकारी हम दे रहे हैं यह उत्तर प्रदेश के दिव्यांगों के लिए है। तो divyang pension के लिए आपको इस पोर्टल पर आ जाना है और उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देगा divyang pension योजना के विषय में लिखा हुआ है, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप नेक्स्ट पेज पर पहुँच जाएंगे, जहाँ पर आपको अपनी जो दिव्यांगता है उसका
नमस्कार एकीकृत pension पोर्टल समाज कल्याण विभाग उत्तर प्रदेश की वेबसाइट पर आपका स्वागत है।
पात्रता को आपको देखना होगा। यहाँ पर आने के बाद आवेदन, यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन का ऑप्शन दिखाई देगा, लेकिन उससे पहले आपको पात्रता पर क्लिक करना है। अगर आप इसके पात्र हैं तो ही आप यहाँ पर फॉर्म भरें। तो देखिए, यहाँ पर आपको बता दें कि पात्रता divyang pension और कुष्ठ अवस्था pension दोनों pension यहाँ पर दी गई है। यहाँ पर आयु आपकी 18 से 150 वर्ष दी गई है। अगर कुष्ठ रोग से आप ग्रस्त हैं तो अगर एक साल भी आयु है तो भी इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। आय की बात करें तो आय दोनों में सेम है। ग्रामीण क्षेत्र वालों के लिए छियालीस हज़ार अस्सी रुपये और शहरी क्षेत्र वालों के लिए छप्पन हज़ार चार सौ साठ रुपये। वहीं दिव्यांगता कुष्ठ प्रतिशत, यहाँ पर देखिए, अगर आप एक दिव्यांग हैं, विकलांग हैं, आपका कोई अंग डैमेज है तो यहाँ पर बताया गया है कि 40%, जी हाँ, कम से कम 40% का दिव्यांग सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। इतनी दिव्यांगता अगर है तो ही pension के लिए पात्र माने जाएंगे। लेकिन अगर कोई व्यक्ति कुष्ठ रोग से ग्रस्त है और उनकी दिव्यांगता 1% भी है या फिर 0% भी है, तब भी वे pension के लिए पात्र माने जाएंगे। आए हम आपको बता ही चुके हैं, pension वालों के लिए ध्यान रहे कि किसी भी प्रकार की अन्य कोई pension ना ले रहे हों, अन्यथा इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा।
अब यहाँ पर मासिक वेतन की बात करें, यानी कि मासिक अनुदान की बात करें, तो यहाँ पर पहले पाँच सौ रुपये प्रति माह दिए जाते थे जिन जो दिव्यांग व्यक्ति होते थे, लेकिन जो कुष्ठ रोग से ग्रस्त थे उन्हें सरकार पच्चीस सौ रुपये देती थी। लेकिन अब यहाँ पर भी पाँच सौ रुपये बढ़ा दिए गए हैं और प्लस यहाँ पर भी पाँच सौ रुपये बढ़ा दिए गए हैं। यानी कि जो जिस दिव्यांग का कोई अंग खराब है, हाथ पैर कोई अंग खराब है, तो उन्हें तिमाही pension तीन हज़ार रुपये दी जाती है। लेकिन जो व्यक्ति कुष्ठ रोग से ग्रस्त हैं उन्हें हर महीने तीन हज़ार रुपये pension दी जाती है। और यहाँ पर आपको अपने जो दस्तावेज हैं वह अपलोड करने हैं। यहाँ पर पासपोर्ट साइज फ़ोटो, दिव्यांग प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र और ग्रामीण क्षेत्र की दशा में ग्राम सभा का प्रस्ताव व शहरी क्षेत्र की दशा में बैंक पासबुक यहाँ पर लाभार्थी की जो छाया प्रति है वह यहाँ पर अपलोड करनी होगी। तो यह आपकी पात्रता है। अब बात करते हैं आपकी ऑनलाइन आवेदन की, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है ऑनलाइन आवेदन करें पर। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। आपको यहाँ पर अपना जो फॉर्म है स्टेप बाय स्टेप आपको अपना फॉर्म भरना होगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना जो डिस्ट्रिक्ट है वह डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर अपना चुन लेना है, जिस भी ज़िले में आप रहते हैं। यहाँ पर आपको जो भी ग्रामीण क्षेत्र से है तो ग्रामीण पर, नगरीय क्षेत्र से है तो नगर, नगरीय पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी जो तहसील है वह तहसील आपको यहाँ पर चुन लेनी है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना जो ब्लॉक है ब्लॉक चुन लेना है, ग्राम पंचायत चुन लेना है। उसके बाद आपको अपना जो भी आपका गांव है वह गांव आपको चुन लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको आवेदक का नाम डालना है और यहाँ पर जेंडर डालना है, मेल है फीमेल है। और उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी जो जन्म तिथि है वह आपको यहाँ पर डाल देनी है। ठीक है, इस प्रकार से आपको यहाँ पर अपनी जो जन्म तिथि है वह डाल देनी है। इस प्रकार से आप देखेंगे, इस प्रकार से, तो इस प्रकार से यहाँ पर आपको अपनी जन्म तिथि को डाल देना है। ठीक है, अब जन्म तिथि डालने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर पति या फिर पिता का नाम आपको यहाँ पर डाल देना है। कैटेगरी क्या है, ओबीसी है, एससी है, एसटी है, जनरल है, जो भी है यहाँ पर डाल देना है। मोबाइल नंबर डाल देना है, फिर दोबारा से कंफर्म मोबाइल नंबर यानी कि वही मोबाइल नंबर दोबारा से यहाँ पर डाल देना है। आपको यहाँ पर अपना एड्रेस डाल देना है, जो भी आपके आधार कार्ड में एड्रेस होगा। ध्यान रहे कि आपके आधार कार्ड में किसी प्रकार की गलती नहीं होनी चाहिए और जो भी आपके आधार कार्ड में एड्रेस है वही आपको यहाँ पर डालना होगा। इस प्रकार से आपका जो पहला स्टेप है वह कंप्लीट हो जाता है। अब यहाँ पर बैंक विवरण की बात करें तो बैंक का नाम आपको यहाँ पर डालना है।
अब उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी जो ब्रांच शाखा है वह यहाँ पर डाल देनी है। ऑटोमेटिक आपका जो आईएफएससी कोड है जनरेट हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको खाता संख्या डाल देनी है और फिर दोबारा से यहाँ पर अपना खाता संख्या आपको डाल देनी है। तो यह स्टेप भी हमारा पूरा हो जाता है। अब नेक्स्ट पर क्लिक करना है, आपका आय आय का विवरण यहाँ पर डालना है। यहाँ पर आपका जो इनकम एप्लीकेशन नंबर है वह आपको यहाँ पर डाल देना है। यहाँ पर हिंदी में भी लिखा हुआ है, आप पढ़कर ही यहाँ पर अपनी जानकारी को भरें। तहसील द्वारा प्रदत्त आय प्रमाण पत्र क्रम संख्या जो है यहाँ पर आपको डाल देनी है। यह भी स्टेप हमारा पूरा हो जाता है। अब आता है दिव्यांगता विवरण। यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है और किस प्रकार से आप दिव्यांग हैं वह आपको यहाँ पर चुन लेना है। यहाँ पर बताया गया है कि दिव्यांगता दिव्यांग प्रकार, ठीक है, यहाँ पर आपको डाल देना है। दिव्यांग कितनी प्रतिशत की है वह आपको यहाँ पर डाल देनी है। और यहाँ पर दिव्यांग प्रमाण पत्र जारी तिथि किस तिथि में जारी हुआ था वह आपको यहाँ पर डाल देना है। और यहाँ बताया गया है कि क्या यूनिक दिव्यांग आईडी कार्ड उपलब्ध है, है तो वहाँ पर क्लिक करना है, अगर नहीं है तो नहीं पर क्लिक कर देना है। और उसके बाद यहाँ पर बताया गया कि दिव्यांगता प्रमाण पत्र की संख्या, जो भी सर्टिफिकेट की आपकी संख्या है वह आपको यहाँ पर डाल देनी है। इस प्रकार से आपका यह भी स्टेप पूरा हो जाता है। अब बात आती है आपके दस्तावेज अपलोड करने की। तो यहाँ पर देखिए क्या करना है, आपको फाइल चुने पर क्लिक करना है। आप अपनी गैलरी में पहुँच जाएंगे। यहाँ पर जेपीजी या फिर जेपीईजी में आपको फ़ोटो अपलोड करना है, वह 200 केबी का होना चाहिए। साथ ही यहाँ पर आपका नेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स है आपका जन्म तिथि आयु प्रमाण पत्र। इसी प्रकार से यहाँ पर भी क्लिक करना है और अपना जो पीडीएफ पीडीएफ फाइल में आपको अपना आयु प्रमाण पत्र जमा सॉरी अपलोड कर देना है। इसी प्रकार से यहाँ पर ग्राम सभा प्रस्ताव यहाँ पर वह भी अपलोड कर देना है इसी प्रकार से, ठीक है। और दिव्यांगता प्रमाण पत्र भी आपको अपलोड कर देना है जो कि 200 के बी का होना चाहिए। पीडीएफ में आपको यह दस्तावेज अपलोड यहाँ पर करने होंगे। इस प्रकार से आपका जो फॉर्म है यहाँ तक कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद आपको यह जो यहाँ पर इंफॉर्मेशन दी गई है पूरी आपको पढ़नी है और यहाँ पर क्लिक करना है। कैप्चा कोड दिया गया है, ये कैप्चा कोड आपको यहाँ पर डाल देना है, उसके बाद सबमिट कर देना है। इस तरह से आपका जो पूरा फॉर्म है वह कंप्लीट हो जाता है। आपको एक बार से अपना जो फॉर्म है उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन आपको देखनी है कि आपने कहीं गलत तो इन्फॉर्मेशन नहीं दी है, आपने कोई जानकारी गलत तो नहीं भर दी है, आपके नेम में गलत ना गलती ना हो, आपके एड्रेस में कोई गलती ना हो, किसी प्रकार की कोई गलती नहीं होनी चाहिए, अन्यथा आपका जो pension है उसे अप्रूवल नहीं मिल पाएगा और आपकी pension नहीं बन पाएगी। जल्दबाजी में आपको काम नहीं करना है क्योंकि काफ़ी व्यक्तियों की pension रुकी हुई है, चार महीनों से, तीन महीनों से, छः महीनों से pension रुकी हुई है, उनकी pension उन्हें प्राप्त नहीं हो पा रही है। तो आपको ऐसी कोई भी गलती नहीं करनी है। इस प्रकार से आप अपनी pension को आप अपनी pension का फॉर्म भर पाएंगे। और आपको जनसेवा केंद्र पर जाकर यह फॉर्म का जो प्रिंट आउट है वह निकलवा लेना है और उसके साथ आपको अपना आधार कार्ड, आय प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, दिव्यांग सर्टिफिकेट, बैंक पासबुक का विवरण यानी कि फोटो स्टेट आपको अटैच करनी है और वह जिला कार्यालय में जाकर जो दिव्यांग का विभाग है वहाँ पर जाकर आपको जमा कर देनी है। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। कुछ दिनों के अंदर, एक महीना या दो महीने के अंदर आपकी pension बन जाएगी और फिर आपको भी pension मिलना शुरू हो जाएगी। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। आपसे निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।